Hello everyone, welcome to world updates. मैं हूं shashank lakhera. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल जो है सब्सक्राइब कर दो ना। Hanuman Sticker जिसको जो है रिमूव कर दिया गया था, इस पर मैंने एक शॉर्ट भी अपलोड किया था, लेकिन अब उसी Hanuman Sticker को वापस जो है पुट कर दिया गया है Hindustan Aeronautics Limited के एयरक्राफ्ट पे, और हनुमान जी वापस जो सुपरसोनिक विमान है उस पे आपको देखने को मिलेंगे। और इसके रिगार्डिंग आर्टिकल भी है, sticker of Lord Hanuman is back on HAL aircraft. और आपको पता होगा Hindustan Aeronautics Limited ने जो अपने HLFT-42 aircraft है उसमें पहले ये स्टिकर को जो है लगाया, फिर जो है हटा दिया। तो Air Show जो चल रहा है हमारा Aero India 2023, उसमें अगर आप देखोगे तो बहुत सारी चीज़ों को डिस्प्ले किया गया था। तो जो HLFT-42 aircraft है उसको भी यहाँ पे डिस्प्ले किया गया। अब जो हनुमान जी का ये चित्र था ना, ये काफ़ी ज़्यादा जो है चर्चा में आपको देखने को मिलेगा। और देखिए ये जो Aero India 2023 शो हुआ ना, ये भारत के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। इसमें 98 कंट्रीज ने हिस्सा लिया। कई सारी कंपनी जैसे कि बोइंग, इसके अलावा जो लॉकहीड मार्टिन है और भी जो कंपनीज है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। और Hindustan Aeronautics Limited को 84,000 करोड़ के जो है ऑर्डर मिले हैं। और देखिए ये जो एरो शो होता है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इसमें हम जो है अपने देश की यहाँ पे पावर भी दिखाते हैं कि एक्चुअल में हमारा देश जो है कितना यहाँ पे पावरफुल है। और यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि 50,000 करोड़ के जो ऑर्डर है ना, वो आपको पाइपलाइन पे जो है देखने को मिलेंगे। इजिप्ट, अर्जेंटीना, इन्होंने जो अपने एल सी ए तेजस हैं उस पे इंटरेस्ट जो है बिल्कुल यहाँ पे दिखाया है। और ये जो Aero India 2023 शो है ना, ये हो रहा है Bengaluru में और इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है डिफेंस एग्जीबिशन ऑर्गेनाइजेशन, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में काम करता है। और इस बार की जो थीम है वो है the run away to a billion opportunities. और देखिए ये जो आप HLFT-42 aircraft देख रहे हो ना, इसमें जो ये टेल पे आपको हनुमान जी का एक चित्र देखने को मिलेगा और यहाँ पे लिखा है the storm is coming. तो ये जो पूरी इमेज है ये काफी ज्यादा जो है चर्चा में रही है। 5 दिन के Air Show में पहले ही दिन जो है इस इमेज को यहाँ पे रिमूव कर दिया गया। अब इसके बाद जो Hindustan Aeronautics Limited है उसके ऊपर कई सारे सवाल उठे कि कैसे आपने जो है एकदम से ये जो चित्र है पहले यहाँ पे दिखाया, फिर आपने जो है एकदम से इसको हटा दिया। और ये जो HLFT-42 aircraft है ये नेक्स्ट जनरेशन का सुपरसोनिक ट्रेनर जेट है। इसको पहली बार जो है फुल स्केल में शोकेस किया गया कि आने वाले समय में भारत के पास इस तरीके का नेक्स्ट जनरेशन जो सुपर ट्रेनर जेट है वो आपको जो है देखने को मिलेगा। और इसमें आपको कई सारे एडवांस एवियोनिक्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एरे है जिसको आप ए ई एस ए कहते हो, इसके साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर है और फ्लाई बाय वायर कंट्रोल भी आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली कई सारी मॉडर्न टेक्नोलॉजी से जो है ये Fighter jet लेस होने वाला है। मतलब आने वाले समय में इंडिया को इसके साथ साथ जो देश हमसे जो है ये सब यहाँ पे परचेस करेंगे ना, उनको भी काफ़ी अच्छा जो ट्रेनर जेट है वो मिलेगा। लेकिन अब आप यहाँ पे ये भी बोलोगे कि जब वापस इमेज लगाना ही था तो इसको यहाँ पे हटाया क्यों? देखिए जो एरोनॉटिक्स बॉडी है ना, वो यहाँ पे ये कहती है कि पहले तो यहाँ पे जब हनुमान जी की पिक्चर हटाई गई, ये जो है बेसिकली एक इंटरनल डिसीजन था, क्योंकि देखिए ऐसा हो भी सकता है कि रिलीजन को लेके जो है कोई और यहाँ पे एयरक्राफ्ट उड़ाएगा तो उसको जो है यहाँ पे दिक्कत हो। लेकिन अगर आप देखोगे तो एरोनॉटिक्स जो बॉडी है वो यहाँ पे ये कहती है कि बेसिकली हमने जो है पिक्चर यहाँ पे स्प्लिट डिस्प्ले करी थी पहले कि हम जो एयरक्राफ्ट का पावर है वो यहाँ पे बता पाएँ, लेकिन वापस जो है उन्होंने अपने डिसीजन को यहाँ पे रिवर्स किया और HAL के जो चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं सी बी अनंत कृष्णा, उन्होंने यहाँ पे ये कहा कि ये बिल्कुल जो है अप्रोप्रिएट है नहीं, बेसिकली जो चित्र यहाँ पे है वो रह गई। तो वापस जो ये ट्रेनर एयरक्राफ्ट है उसमें आपको बिल्कुल हनुमान जी की जो चित्र है वो बिल्कुल देखने को मिलेगा। और देखिए ये जो शो है Aero India 2023, इससे इंडिया को बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं। काफ़ी सारे जो ऑर्डर्स हैं वो हमको बिल्कुल यहाँ पे मिल सकते हैं, काफ़ी सारे ऑर्डर्स मिले भी हैं। कई सारे देश जो हैं उन्होंने एल सी तेजस पे अपने इंटरेस्ट भी यहाँ पे दिखाए हैं। मतलब आने वाले समय में इंडिया को एक मेगा डील जो है बिल्कुल यहाँ पे मिल सकती है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि पहली बार ऐसा हुआ जब अमेरिका ने अपने एफ सिक्सटीन को जो है इस Aero India show में भेजा है। <laughs> मैं एक चीज़ आप देख रहे होगे कि आज के समय अमेरिका जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है इंडिया पे। उन्होंने हाल ही में यहाँ पे ये भी कह दिया कि हम जो है बिल्कुल जेट इंजन भी जो है आपको यहाँ पे बनाने की टेक्नोलॉजी देंगे। मतलब जो वहाँ की कंपनीज हैं वो भारत के साथ मिलकर जो है जेट इंजन को डेवलप करेंगी। तो आज के समय अगर आप देखोगे तो अमेरिका बहुत ही ज़्यादा मेहरबान आपको भारत की तरफ देखने को मिलेगा। और इसके जो है वेरियस रीजंस है वो जो है मैं आपको और आगे वीडियोस में बता दूंगा। दैट लास्ट आई होप कि आपको जो है इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा ज़रूर। इसी के साथ ये था एंड इस वीडियो का। सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।